वेलकम टू अंकित फार्मेसी दोस्तों इस वीडियो में हम नाइपर का प्रिविज इयर का कुश्चन पेपर देखेंगे नाइपर एक्जाम में प्रिविज इयर के कुश्चन रिपीट होते हैं अगर आप NIPER की तैयारी कर रहे हैं तो आपको previous year के question paper जरूर solve करने चाहिए क्योंकि इससे आपकी rank और अच्छी आ सकती है और इस वीडियो में हम केवल 25 question देखेंगे उसके बाद next वीडियो में देखेंगे और दोस्तो अगर आप हमारे channel पढ़ नए हैं तो हमारे channel को subscribe कर लें और bell icon को भी दबा दें ताकि जब भी कोई हमारी new video आए तो उसका notification आपको सबसे पहले मिले सबसे पहला question है Which one of the following is a selective 5HT 1D receptor agonist इन में से कौन सा 5HT 1D receptor agonist है सबसे first option है बस्पिरोन सिंगेटन option है ओंडेंसे ट्रोन थर्ड ओप्षन है शूमाट्रिप्टान और फोर्थ ओप्षन है सी सप्राइड जो इसका right answer है वो है शी सूमाट्रिप्टान सूमाट्रिप्टान जो होता है 5HT 1D receptor agonist होता है और जो यह बस्पिरोन है बस्पिरोन एंटी एंजाइटी मेडिसिन होती है या एंजियोलाइटिक एजन्ट होता है ओंडेंसे ट्रोन क्या होता है 5HT 3 एंटागोनिस्ट और जो सी साप्राइड है यह 5HT 4 receptor agonist है इसके बाद नेक्स्ट क्वेस्टन है डी अमाइनेशन और 5-methyl cytosin प्रोड्यूसेज जब 5-methyl cytosin का क्या होता है डी अमाइनेशन तो क्या प्रोड्यूस करता है यूरासिल cytosin एडिनिन और थायमीन जो इसका राइट आंसर है वो है डी थायमीन नेक्स्ट क्वेस्टन है विच एंजाइम इज यूज़ फॉर कॉप्लिंग ऑप डी अने हैलिकल्स कौन सा एंजाइम यूज़ किया जाता है डी अने की कॉप्लिंग में गायरेज लाइगेज़ लाइज़ और आईशोमरेज़ जो इसका राइट आंसर है वो है बी लाइगेज़ नेक्स्ट क्वेस्टन है विच अप दे फॉलॉविंग आर नौन रेडूसिंग सुगर इन में से कौन सी नौन रेडूसिंग सुगर से पहला उप्शन है लेक्टोज औन ग्लेक्टोज सेकेंड उप्शन है आईसो मल्टोज औन मल्टोज थर्ड उप्शन है फ्रक्टोज औन राइबोज फॉर्थ उप्शन है सुक्रोज औन ट्रिहलोज जो इसका राइट आंसर है वो है दी सुक्रोज औन ट्रिहलोज नेक्स्ट क्वेस्टन है which nucleic acid base is absent in RNA कौन से nucleic acid base absent होता है RNA में 4 option है पहला option है guanine दूसरा है adinin तीसरा है thiamine और चौथा है uracil जो इसका right answer है वो है C thiamine absent रहता है RNA nucleic acid base में Next question है the number of carbon in steric acid जो steric acid होता है उसमें कितने number of carbons होते है 15, 16, 17 और 18 जो इसका right answer है D 18 carbon होते है steric acid में और 16 carbon होते है palmitic acid में और जो 15 and 17 है 15 और 17 है इसमें कोई ऐसा ऐसे डिंग होता है Next question है Who discovered oxygen Oxygen किस की खोज किस ने की थी Joseph Pristly, Joseph Black, Frits Haber और Daniel Rutherford जो इसका right answer है जो इसका right answer है वो है A Joseph Pristly ने oxygen की खोज की थी Next question है Identify the reaction in which acyl acid is converted to isosynate वह कौन सी reaction है जो acyl acid को convert कर देती है isosynate में Four option है सबसे पहला Lozen Rearrangement दूसरा है Curteous Rearrangement और तीसरा option है Symmet reaction और फोर्थ option है Wolf Rearrangement जो इसका right answer है वो है Curteous Rearrangement Next question है According to Higuchi model Drug release from porous matrix is directly related to Four option है Time Second option है Square of time And third option है Square root of time Fourth option है Porosity जो इसका right answer है वो है B Square root of time Next question है Position of N Position of Nitrogen in Purine Ring Purine Ring में Nitrogen कहा कहा present होता है पहला option है 157 257 दूसरा option है 137 And third option है 357 And Fourth option है 135 जो इसका right answer है वो है B 137 में जो Purine Ring में Nitrogen होता है 137 पोजीशन में होता है Next question है Which of the following models cannot be used to evaluate model dependent drug release ऐसा कौन सा model है जो की यूज नहीं होता है किसमें evaluate करने के लिए model dependent drug release के लिए इसमें पहला option है Higuchi Square Root Model Higzon Crowell's Cube Root Law and second option है The Webel Model third option है The First Order Kinetics Model and fourth option है Gushion Distribution जो इसका right answer है वो है Higuchi Square Root Model Higzon Provel Cube Root Law पहला option इसका सही है cannot मतलब इससे अपन evaluate नहीं कर सकते हैं model dependent drug release बागी team से कर सकते हैं Next question है Humira is a brand name of which of the monoclonal antibody 4 option है इसमें First है Adelimumab Trustujumab Retuximab and Aldous Leukin जो इसका right answer है वो है A Adelimumab का brand name होता है Humira और जो यह Trustujumab है इसका brand name होता है Herceptin और Retuximab जो है इसका होता है Drutuxan Aldous Leukin क्या होता है Alimphokine होता है जो कि Recombinant DNA Technology से बनाया जाता है या Produce किया जाता है इसके बाद Next question है Instantaneous distribution to most body tissues and fields is assumed in which of the following model जो instantaneous distribution होता है most bodies tissue and fields में वो किस model के थूँ assume किया जा सकता है पहला option है One Compartment Model Second option है Two Compartment Model Third option है Multi Compartment Model और Fourth है Data is Insufficient जो इसका Right Answer है वो है One Compartment Model One Compartment Model के थूँ instantaneous distribution assume किया जा सकता है Next question है First line Anti-Parkinson Drug Also used to treat Hyperprolectinemia at lower doses ऐसी कौन सी Anti-Parkinson Drug है जो की Hyperprolectinemia में भी यूज की जाती है lower dose पे इसमें जो option है First option है Ementadil Second option है Levodopa and Third option है Bromocryptin Fourth option है Benzotropin जो इसका राइट अंसर है वो है Bromocryptin Bromocryptin Hyperprolectinemia में at lower dose पे यूज की जाती है Next question है Agonism at which dopamine receptor subtypes can result in dopamine dysregulation syndrome इसा कौन सा dopamine receptor agonist है जो की dysregulation syndrome cross कर सकता है सबसे पहला option है D1 Second है D2 Third है D3 Fourth है D4 जिसका right answer है D3 dopamine 3 receptors dysregulation syndrome कर सकता है इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है Celiglin is used in treatment of Parkinson's disease pick up wrong statement about Celiglin wrong statement लेना है Celiglin के लिए जो जिसमें से first option है It is tertiary amine with a propine phenyl propyl and methyl group जो A है ये right है ये साइ statement है अपने को wrong statement pick करना है Second option है It is irreversible inhibitor of mouth B ये भी right है It undergoes higher first pass metabolism ये भी true है Next है It produce the characteristic cheese effect ये गलत है Next question है If 3 gram of a drug are added and distributed throughout compartment and the resulting concentration is 0.1 gram per liter calculate the volume of the compartment इस question को solve करने के लिए compartment model में जो formulas है उनको apply करना पड़ेगा इन में जो option है 10 liter 20 liter 30 liter and 200 liter जो इसका right answer है वो है B 20 liter Next question है Glomerular filtration rate may be measured using Glomerular filtration rate किसको use करके measure की जा सकती है insulin second option para amino hypric acid and third option glucagon fourth option inulin जो इसका right answer है वो है inulin Next question है Number of isoprene unit in keratinoids are keratinoids में कितने numbers of isoprene unit होती है पहला option है 5 second option है 6 and third option is 7 और fourth option है 8 जो इसका right answer है वो है 8 8 isoprene unit होती है Next question है First satellite launched in space by India जो first satellite launch ही या था space में इंडिया के द्वारा वो कौन सा था पहला option है आर्यभट second है चंद्रयान और third option है इस्पूत्निक fourth option है Skylab जो इसका right answer है A आर्यभट next question है which is denatured spirit कौन सा denatured spirit है जो इसमें option है ethanol only second option है ethanol and methanol 50% third option है ethanol and methanol 5% methanol only इसमें denatured spirit जो है वो है C ethanol and methanol 5% next question है widely used insecticide rotenone is option है पहला option है P second option है isoflavonoid third option है steroid fourth option है lignin जो इसका right answer है isoflavonoid isoflavonoid इसका right answer है B next question है if the number of isoprene unit is 5 the compound may be अगर isoprene unit का number कितना 5 है तो compound कौन सा होगा option है first option है first option है c15 h24 c20 h32 third option है c25 h40 and fourth option है c35 and h56 जो इसका right answer है वो है c c25 h40 next question है capping is due to capping कैसे होती है पहला option है large amount of lines in the granules second option है improper moisture content of granules third option है improper or insufficient binders or lubricants fourth option है all of the above capping capping in सभी के कारण होती है spirulina arthrospira platinesis is aquatic cyanobacterium what is its protein content जो spirulina होता है उसमें protein content कितना होता है first option है 10 to 30% second option है 30 to 50% third option है 50 to 70% fourth option है 70 to 90% जो इसका right answer है वो है c 50 to 70% content होता है spirulina में प्मामाई बन्सेरोब काराण